Namskar, Astrology Pro चैनल में मैं Deepak Lohani आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज कुछ नया सीखते हैं। आज मैं आपको एक कुंडली के नए क्षेत्र के बारे में जानकारी दूंगा, जिसकी जरूरत रोज के दिनचर्या में कुछ ना कुछ ऐसा घटित होता है जिससे हमें कुंडली के इस क्षेत्र के बारे में जानना अति महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आप समझ गए होंगे मैं किस क्षेत्र की बात कर रहा हूं। मैं कुंडली के अति महत्वपूर्ण क्षेत्र प्रश्न कुंडली की बात कर रहा हूं। प्रश्न कुंडली होती क्या है, सर्वप्रथम तो मैं आपको इसके बारे में बताता हूं। प्रश्न कुंडली हम उस कुंडली को कहते हैं जो वर्तमान समय को दर्शाती है। वर्तमान समय के अनुसार बनी हुई कुंडली को प्रश्न कुंडली कहते हैं। आप इसे चाहे तो पंचांग से बनाइए, नहीं तो आजकल प्ले स्टोर में इतने ज़्यादा ऐप है जिससे आप आसानी से अपनी कुंडली बना सकते हैं। यह तो था प्रश्न कुंडली बनाने की बात। अगर प्रश्न कुंडली बन जाती है उसके बाद हम उसमें देखें कैसे। अब उसमें हर क्षेत्र का विचार, अगर आपके पास कोई भी कुछ समस्या लेकर आया है, वह किसी भी क्षेत्र की समस्या है, आप उसी के अनुसार आप वर्तमान का लग्न निकालेंगे। सर्वप्रथम वर्तमान की जो कुंडली है वो बनाएंगे। जिस समय व्यक्ति आपके पास वह प्रश्न लेकर आता है उस समय की प्रश्न कुंडली बनाएंगे और उसमें देखेंगे कि केंद्र स्थान पर केंद्र स्थान पर कौन से ग्रह की दृष्टि पड़ रही है। अगर शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ रही है तो आप जो आपके समक्ष यह प्रश्न लेकर आया है, जैसे किसी भी संबंधित अपने बच्चों के शिक्षा के क्षेत्र में जानना चाहता है, या अपनी पति के व्यवसाय के संबंध में जानना चाह रहा है, या अपने बच्चों के शादी विवाह के संबंध में जानना चाह रहा है, किसी भी क्षेत्र का वो आपके लिए प्रश्न लेकर आया है। आप अगर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि, सौम्य ग्रह की दृष्टि उस भाव पर, लग्न पर पड़ रही है, तो आपसे आप निश्चिंत होकर यह बोल दीजिए कि यह काम आपका बनने जा रहा है। अगर लग्न पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ रही है और लग्न आपका बलवान है और इसके अलावा किसी सौम्य ग्रह की भी दृष्टि लग्न भाव पर पड़ रही है, तो आपका उत्तर यह होना चाहिए कि आपका काम बहुत जल्द हो जाएगा। और वहीं अगर किसी पाप ग्रह की दृष्टि लग्न स्थान पर पड़ रही है तो वह काम को देरी से करवाएगा और हो सकता है कि काम बन ही ना पाए, ऐसा भी होता है। अगर किसी जैसे राहु, केतु, शनि, इनकी अगर दृष्टियां पड़ती हैं तो वह काम में विलंब करती हैं और काम को नहीं होने देते।
आप आसानी से यह देखकर समझ सकते हैं। इसके अलावा हमें उससे संबंधित भाव भी देखना होता है। लग्न के अलावा हमें उससे संबंधित जो भाव होता है उसके बारे में मैंने आपको पूर्व में ही वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा आपको, आप वहां जाकर भी उसे देख सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको सरल तरीके से और शॉर्ट में इस वीडियो में भी इस चीज को समझाऊंगा, तो वीडियो को लंबा ना करते हुए अब मैं पॉइंट पर आता हूं अपने। हम लग्न स्थान पर अच्छे ग्रहों की दृष्टि और बुरे ग्रहों की दृष्टि देखने के साथ हम जिस भाव का विचार कर रहे हैं, जिससे संबंधित भाव का विचार कर रहे हैं, जैसे प्रथम भाव व्यक्ति से संबंधित, उसके व्यक्तित्व से संबंधित, तन से संबंधित, अगर हम इस चीज का विचार कर रहे हैं तो हम प्रथम भाव को देखेंगे, कुंडली के प्रथम भाव को। अगर धन से संबंधित करें द्वितीय भाव को, और पराक्रम से संबंधित कर रहे हैं तृतीय भाव को। इसी तरह से हम क्रमशः, ये मैं आगे आपको बताऊंगा कि किस भाव से किस क्षेत्र के बारे में हम जान सकते हैं। आप आसानी से गणना कर सकते हैं। और प्रश्न कुंडली से संबंधित प्रथम अध्याय में मैं आपको शुरुआती जो प्रश्न कुंडली के मेन पॉइंट होते हैं उनके बारे में बताने जा रहा हूं, तो आप पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना कार्यक्रम। तो यह कुंडली चक्र है। यह कुंडली चक्र के अलग अलग भाव होते हैं। तो इसमें मैं आपको यह पूर्व में ही बता चुका हूं किस भाव से क्या, उसमें मैंने विस्तृत पूर्वक आपको बताया है कि किस भाव से किस क्षेत्र की गणना की जाती है। यह मैंने आपको शॉर्ट में दिखाने के लिए यह लिखा है। जैसे प्रथम भाव से हम तन तन की गणना करते हैं, व्यक्ति के तन की गणना, दूसरे भाव से धन की गणना, तीसरे भाव से पराक्रम की गणना, चतुर्थ भाव से सुख, माता, संबंधियों से संबंधित सभी गणनाएं, पांचवें भाव से हम पुत्र, विद्या से संबंधित जो भी गणनाएं आपके पास आएंगे आप उसका विचार इससे लग्न के साथ साथ आप जिससे संबंधित जो भी, पहले तो लग्न की, फिर जिस भाव से संबंधित वह गणना है उस भाव की भी आप गणना करेंगे। फिर छठा हमारा रिपु, शत्रु, मामा, इससे संबंधित जो भी गणनाएं होंगी उसको हम इस भाव से देखेंगे, लग्न के साथ साथ इस भाव से देखेंगे। इसके बाद आता है सातवां भाव, दाम्पत्य से संबंधित जितनी भी परेशानी समस्याएं होती हैं उसका हम विचार इसी से करेंगे कि इसमें कौन सी ग्रह की दृष्टि पड़ रही है। फिर आठवां जो हमारा है वह आयु से संबंधित जो भी गणनाएं होंगी वह, वह हम कुंडली के आठवें भाव से करेंगे। नवम से धर्म, दसम से कर्म और एकादश से आय, आय से संबंधित जो भी गणनाएं होंगी वह हम एकादश भाव से करेंगे। द्वादश से व्यय का, तो यह एक जन्म कुंडली है। अगर कोई भी व्यक्ति आपके पास कोई प्रश्न लेकर आ रहा है तो आपको उस समय का लग्न निकाल लेना है। लग्न आप निकालेंगे, वह कुछ भी हो सकता है। उस समय वर्तमान में जो लग्न चल रहा है वह कुछ भी हो सकता है। जैसे व्यक्ति आपके पास आया और उसने अपना प्रश्न आपके समक्ष रखा कि उसके पास धन संपदा कब आएगी, वह धन प्राप्त कब करेगा, या वह जो धन कमाता है वह उसके हाथ में रुकता नहीं, इससे संबंधित उसने प्रश्न किया। या हो सकते हैं आपके पास और भी कोई किसी भी प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं, तो आपको उस समय की प्रश्न कुंडली बना लेनी है। जैसे अभी आपने प्रश्न कुंडली बनाई और वर्तमान समय में जो लग्न चल रहा है वह चार है। लग्न कुछ भी आ सकता है, उस समय में वर्तमान समय में जो लग्न चल रहा होगा वह आएगा, तो वो लग्न कुछ भी आ सकता है। जैसे मैंने एक उदाहरण के रूप पर यहाँ पर कर्क लग्न ले लिया, चार का अंक कर्क लग्न ले लिया। अब व्यक्ति का प्रश्न था कि वह धन कमाएगा कि नहीं कमाएगा, कब कमाएगा, तो उसके लिए आपको यह भी जानना पड़ेगा सर्वप्रथम कि हमारी कौन सी राशियां चर राशि है, कौन सी स्थिर है, कौन सी द्विस्वभाव है। उसके लिए मैंने एक कुंडली में चार्ट बनाया है, आप चाहें तो इसे भी उतार सकते हैं, नहीं तो सबसे आसान तरीका जो यह होता है यह पता करने का कि कौन सी चर राशि है, कौन सी स्थिर, कौन सी द्विस्वभाव है। उसके लिए क्रमशः क्रमशः होते हैं, जैसे चर स्थिर द्विस्वभाव, चर स्थिर द्विस्वभाव, चर स्थिर द्विस्वभाव, चर स्थिर द्विस्वभाव। मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन। मेष चर, वृष स्थिर, मिथुन द्विस्वभाव, फिर से चर स्थिर द्विस्वभाव, कर्क, सिंह, कन्या, चर स्थिर द्विस्वभाव, तुला, वृश्चिक, धनु, चर स्थिर द्विस्वभाव, मी, मकर, कुंभ, मीन। इस तरह से आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि कौन सी राशि चर है, कौन सी स्थिर है, कौन सी द्विस्वभाव है। अब व्यक्ति का प्रश्न था कि उसके पास धन कब आएगा, तो उसके लिए हम प्रथम भाव की गणना के साथ, लग्न की गणना के साथ हमें धन से संबंधित भाव की भी गणना करनी पड़ेगी। अगर जैसे हमारे अगर इस भाव में चंद्र लिखा है तो यहां से चंद्र की सातवीं दृष्टि अपने राशि पर पड़ रही है, लग्न स्थान पर पड़ रही है, लग्न स्थान पर पड़ रही है, तो इससे वह उसका कार्य जल्दी बन जाएगा, उसे जल्दी ही धन प्राप्त होगा, यह आप उससे बोल सकते हैं। अगर यहाँ पर कोई अशुभ ग्रह जैसे राहु बैठ जाए, केतु बैठ जाए, शनि बैठ जाए, सूर्य बैठ जाए, मंगल बैठ जाए, यह क्रूर ग्रह है सूर्य और मंगल, लेकिन शनि, राहु, केतु यह अशुभ ग्रह है। अगर यह यहाँ पर बैठ जाते हैं तो इस कार्य में देरी करेंगे, विलंब करेंगे। यह कुंडली का एक महत्वपूर्ण सूत्र है, तो आप यह बता सकते हैं। इसी तरह से उस भाव पर भी, जैसे कोई अगर सुख से संबंधित आपके पास प्रश्न लेकर आया, पुत्र से संबंधित, विद्या से संबंधित, लग्न के साथ साथ आप उससे संबंधित भाव का भी विचार करेंगे। उसमें किसी बुरे ग्रह की दृष्टि तो नहीं पड़ रही है, उसमें किसी अच्छी ग्रह की दृष्टि पड़ रही है तो वह उसके लिए शुभ होता है, और अगर बुरे ग्रह की दृष्टि पड़ती है तो वह उससे हर काम में विलंब करवाता है। यह एक महत्वपूर्ण विषय था और इसके बारे में मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। उम्मीद है कि आप लोग इसे आसानी से समझ लेंगे। आप इसे जरूर नोट कर लीजिए। कुंडली के अलग-अलग क्षेत्रों के बारे में, अलग-अलग राशियों के बारे में मैंने आपको समझाया है कि कौन सी चर राशि, कौन सी स्थिर है, कौन सी द्विस्वभाव है। तो आप इसे नोट कर सकते हैं और उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे जो मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। और आगे इसी तरह भी मैं आपको नई-नई प्रकार की जानकारियां देता रहूंगा। यह प्रश्न कुंडली का प्रथम अध्याय था। आगे मैं इसी तरह के अध्याय लाते रहूंगा।
तो दर्शकों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कुंडली का विवेचन मेरे माध्यम से, मेरे वीडियो के माध्यम से आपको प्राप्त हो, तो आप कमेंट बॉक्स में डेट ऑफ बर्थ, टाइम और बर्थ पैलेस, इसके बारे में आप कमेंट कीजिए। मैं आने वाले वीडियो में उससे संबंधित उस कुंडली में मेरे द्वारा जो अध्ययन करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो मैं आपके समक्ष उसे रखूंगा, और आप कमेंट बॉक्स में यह बता सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि मेरे द्वारा आपकी कुंडली का अध्ययन किया जाए। और आगे आने वाले समय में भी मैं इसी प्रकार की नई-नई जानकारियां आपको देता रहूंगा। आप मेरे साथ बने रहिए। नमस्कार।